मतलब जो राजभवन है पूर्य देश में वो बीजेपी के हैड ओफिस बन गया है जो गुवर्णर है वो स्टार कंपेनर बन गया है बीजेपी के ये लोगतंतर नहीं है बुल्दस्ट और आज चाला के मेरे साथी भी रहे अर्विन जी संधेर राउज जी और मेरी पार्टी के परधान अर्विन के जिरिवाज जी और उद्र जी ने पहले भी हम मातुश्री में आये थी और यहां के हमें घरजयसा महौर मिलता है तो उसके लिए बहुत धन्यवाज कतना हूं कि नमान सम्मान करते हैं जैसा के उद्र जी और अर्विन जी ने बोला लोगतंतर खत्रे गुष बनाता है कभी की कुछ जंता से कोई जा गोफर्णर नहीं लिया आपनी मर्जीं का गवर्णर लगा दिया अप्तां करो चुनी होई सरकार को अगर सरकार इंकी नहीं बनी है हमें भी बज़र सेशन के लिए सुप्रीम कोट आना पड़ा हमारे तो इस बात से भी मुकर गये थे बज़र सेशन में कि मैं माई गौर्मेंट नहीं कहूंगा आपकी गौर्मेंट आपके समवन किया आपने तो भाषन जो लिखा है वो तो मतलब जो राजभवन हैं पूर्य देश में वो बीजेपी के हैड ऑफिस बन गये हैं जो गौवर्नर है वो स्टार कंवेंटर बन गया है यह लोग संतर नहीं है गुल्दस्ते में एक ही तरह के फूल नहीं हो सकते भारत एक गुल्दस्ता है हर फूल का अपना अपना रंग मतलत है है फूल की अपनी खुश्षबू है तो एक माला की तरह भारत है हर माला मन का म सबकुश कैसे हमாर ही हो सबकुश हम ही राज करें जैसा कर ग कर सा अको पिकाते घुशल से नहीं है तो पालए तो में देश के लिए लोगतंतर जो है justu जाने कायों जासके तीलए निगा है कि विपक्ष नहीं हम तो देश को प्यार करने वरे लोग हैं असलमें असली जो भिरोधियां देश में जो देश को चला रहे हैं जो हरोज कि दग्र euros लोग तंत्र की तो दिली की उसके बाद आपको सुनके ताजब होगा 2015 में शक्तियां शीनली तब 67 सीट आई थी सतर में शक्तियां ना होने के बावजूद भी अवेंजी ने काम किये अपने दिल इरादों से क्योंकि उड़ान जो है वह और से होती है वह पंखों से नहीं होती है सिटी टीट्री अब इनको यही दिखकरता है कि हम लोग अब CC भी हार गए आव इनको यह लगता है कि हम दीरे दीरे देश में हारना शुरू कर चुके हैं तो अब अभी डेश को बचाना अगर अगर देशी ना बचा तो फिर पार्टियां क्या करेंगे पार्टियों को प्रदान बनके मुख्यमंत्री बनके क्या करो में जब देशी न रहा प्रदान मंत्री जी बिलकुल आने वाले जुनों में नरेंदर पूतर बनने वाले हैं यह यह कहेंगे 35 साल की मैं हूं तो यह उन राहों पर चल रहे हैं तो यह बहुत खतरनाक है देश का लोगत अंतर जो है देश के शहीदों इनकी कोई करवाने में कोई यूदा नहीं है लेकिन जो अजादी के परवाने से उन्होंने ने देश लेके दिया और देश को ये कि इन हाथों में बेच रहे हैं कैसे हर रोज बैंक बैंक बिक रहे हैं रेल बेच दी तैल बेच दिया एरपोर्ट बेच दिया सब कुछ बेच दिया कैसे जो को दंग किया जा रहा है हम उद्सी के पास इसलिए आएं कि क्योंकि यह भी पीड़त है जो मैं नोत हाडी लेकर बैठें देने के लाइक रहेंगे कि हम कोशिश कर रहे थे हम लोगों को 140 लोगों को ये बात मीडिया के जरी है अपने भाषा में समझा रहे थे लोग तंतर को बचाने के लिए आज हम आए हैं और मुझे खुशी है कि उद्व जी ने बहुत ही साथ दिया और पहले भी बहुत ही तो मैं इनका बहुत अभार भी दिप करता हूं के हमें मांस मांदिया और इनको पंजाब आने का नियोता भी देता हूं आए करवार साल आई है माता टेकिये वहां पे बहुत शांती स्कून वाली जगर है और हम लोग मिलके सब देश को क्योंकि लंबे सफर को मीलों में मत मत बंठिये कौम को कभीलों में मत बंठिये एक बेंता तरिया है मेरा भार्त देश इसको नदियों और जीलों में मत बंठिये अधिये